क्या क्या दुनिया के सारे लेसन्स किताबों से ही सीखे जा सकते हैं? अगर आप सोचेंगे हाँ, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि नहीं। मोरालिटी यानी कि संस्कार, ये एक ऐसी चीज़ होते हैं जो हम आ, आ, किताबों से पढ़कर या बोल बोल करके अपने बच्चों को नहीं सिखा सकते। हमें अपने बच्चों को मोरालिटी सिखाने के लिए हमारे रोज़ के जीवन की छोटी छोटी चीज़ों से ही हम बहुत बड़ी बड़ी बातें अपने बच्चों को सिखा सकते हैं। जी हाँ, आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ही पांच बातें बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहली चीज़ है फेल होना। जी हाँ, फेल होना। आप अपने बच्चों को फेल होना भी सिखाइए, सिर्फ उन्हें सक्सेस स्टोरीज मत सिखाइए, सक्सेस स्टोरी के पीछे की failure स्टोरीज भी बताइए। जब तक कि आप अपने बच्चे को फेल होना नहीं सिखाएंगे, उन्हें गिरने नहीं देंगे, तब तक कि वो self confident नहीं होंगे, aatmanirbhar नहीं बनेंगे। और ये चीज़ मैंने सीखी अपनी सीए लाइफ की जर्नी में। जब तक कि हम फेल नहीं होते तब तक कि हम खुद के बल पे चलना नहीं सीखते। तो अपने बच्चों को फेल होना दीजिए। दूसरी चीज़, बच्चों को अपनी चीज़ें खुद से करने दीजिए। जी हाँ, उन्हें अपने छोटे छोटे काम खुद करने दीजिए। जब तक कि वो अपने छोटे छोटे काम खुद से नहीं करेंगे तब तक कि वो अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को फेस करना नहीं सीखेंगे। बच्चे खिलौने बिखेरते हैं, आप उठाने दीजिए उन्हें। एज अ पेरेंट हम सोचते हैं कि यार बच्चा क्या क्या करेगा, ऐसा नहीं है। उन्हें अभी से सीखने दीजिए चीज़ें। आप जो चीज़ें उन्हें अभी से सिखाएंगे वही चीज़ें वो आगे हमेशा के लिए सीखेंगे। तीसरी चीज़ है family की वैल्यू सिखाइए अपने बच्चे को। जी हाँ, हम इंडिया में रहते हैं और यहाँ का कल्चर हमेशा से ही जॉइंट फैमिलीज़ का रहा है, लेकिन आज की डेट में जहाँ पे आपको न्यूक्लियर फैमिलीज़ ज़्यादा देखने को मिलती है, वहाँ पे बच्चा कहीं ना कहीं family से कटा हुआ होता है। अगर इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को family से जोड़ के रखें। अब जो लोग जॉइंट में रहते हैं उनको तो इस चीज़ का कोई इशू नहीं होता, मगर जो न्यूक्लियर हैं उस वो क्या कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं कि हम बच्चों को कनेक्ट रखें family से। आप कॉल पे, वीडियो कॉल पे, जो भी आपका पॉसिबल है बात कराइए, जैसे भी पॉसिबल है, डेली पॉसिबल है डेली बात कराइए, डेली नहीं पॉसिबल है वीकली बात कराइए। आप देखेंगे इससे आपके बच्चे की सोशल और इमोशनल स्किल्स बहुत अच्छे से डेवलप होंगी। चौथा, बच्चों को प्रे करना सिखाइए। जी हाँ, बच्चों को प्रार्थना की शक्ति बताइए। मैं ये नहीं बोलूँगी कि आप किसी को पर्टिकुलर भगवान की पूजा कराइए, लेकिन हम सबके सराउंडिंग में एक सुपर नेचुरल सुपर नेचुरल पावर होता है। आप बच्चों की पहचान उससे कराइए। आपके कल्चर में आप जो भी मानते हैं, जैसे भी प्रार्थना करते हैं, आप वैसे बच्चे को ज़्यादा नहीं तो दिन में कम से कम एक मिनट की प्रार्थना करना सिखाइए। आप देखिए बच्चे का इससे सेल्फ कंट्रोल बहुत अच्छा डेवलप होगा, उसमें स्पिरिचुअलिटी अभी से आएगी और इसके साथ ही बच्चा बहुत ही पोलाइट होएगा आपका।
फिफ्थ और लास्ट चीज़ जो है वो ये है कि kindness सिखानी है हमें अपने बच्चों को अभी से। जी हाँ, kindness. अब हम सोचेंगे कि यार ये इतना छोटा बच्चा इतनी बड़ी-बड़ी बातें कैसे सीखेगा, तो यही वो सही टाइम है जब हम अभी अपने बच्चे को सारी चीज़ें सिखा सकते हैं। kindness सिखाने के लिए आप kindness का बेनिफिट ये होगा कि बच्चा सोसाइटी के हर वर्ग की रिस्पेक्ट करना सीखेगा। आप प्लांट्स को पानी दिलवाइए बच्चे से, आप बर्ड्स को फीड करवाइए, एनिमल्स को फीड कराइए। गेस्ट की, हमारे घर में बड़ों की या जो गेस्ट आते हैं उनको ग्रीट करना हम सभी अपने बच्चों को सिखाते हैं। इसके साथ ही आप बच्चे को ये भी सिखाइए कि हमारे घर में जब भी कोई सर्विस पर्सन्स आते हैं, हमारे यहाँ काम वाली मौसी होती है, काम वाली बाई होती है, ड्राइवर होते हैं, गार्ड्स होते हैं, हर, हर एक जन को बच्चा जो भी उससे बड़ा है उसे ग्रीट करे। आप देखेंगे कि ये छोटी-छोटी चीज़ें दो तीन दिन तक के आपको सिखानी पड़ेगी बच्चों को, लेकिन चौथे दिन से बच्चा खुद से ये चीज़ करेगा। उसकी बचपन से ही एक आदत डेवलप हो जाएगी कि वो हर किसी के एग्जिस्टेंस की रिक्वेस्ट कर, सॉरी रिस्पेक्ट करेगा। एक मदर होने के नाते मुझे ये पता है कि हम ये सब चीज़ें बच्चे को एक साथ नहीं सिखा सकते, लेकिन कभी ना कभी तो शुरुआत करनी ही होगी और कहीं ना कहीं से तो करनी होगी। तो क्यों ना छोटी-छोटी चीज़ों से ही शुरुआत की जाए। अगर इनमें से आप कुछ भी अपने बच्चे को सिखाते हैं तो मुझे लगेगा कि मैंने ये चैनल बना के बहुत अच्छा काम किया है। इसके अलावा मैंने मोबाइल बच्चों के लिए मोबाइल को सेफ कैसे बनाएं, इस पे भी एक वीडियो बनाया है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए। Thank you for watching, stay tuned.